Hello student, welcome to my YouTube channel AK MtCourse। आज मैं class 9th का चैप्टर 2 पोलिनोमियल्स उसका एक्सरसाइज 2.5 का क्वेश्चन नंबर 16 बताने जा रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर 16 है, मैं सीधे साधे अक्षरों में बता दे रहा हूँ। एक क्यूबाइड का वॉल्यूम दिया हुआ है, क्यूबाइड का वॉल्यूम दिया हुआ है, उसमें हमको डायमेंशन, डायमेंशन क्या होता है, लेंथ ब्रेड्थ हाइट फाइंड करना है, बस ज़्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं है हमको, बस लेंथ ब्रेथ हाइट को वो फाइंड करना है जिसका वॉल्यूम दिया हुआ है। तो वॉल्यूम क्या होता है, volume is equal to L B H, length into breadth into height. चलिए इसको आप सॉल्व कीजिए। तो सबसे पहले हमको मल्टीप्लाई में है तो इन इन तीनों को ऐसे फॉर्म में लाना है कि मल्टीप्लाई में आ जाए। देखिए इसमें एक कॉमन लीजिए, तो कॉमन क्या दिख रहा है हमको, इसमें थ्री एक्स दिख रहा है, दिख रहा है थ्री एक्स। चलिए और उसके बाद क्या बचेगा, यहाँ यहाँ बच जाएगा एक्स, फिर यहाँ माइनस फोर हो जाएगा, ठीक है। अब थ्री एक्स को क्या लिख सकते हैं, three into x into x minus four लिख सकते हैं। किस फॉर्म में आ गया, लेंथ ब्रेथ हाइट के फॉर्म में आ गया, मल्टीप्लाई में है सब, तो आप लिख लीजिए length is equal to three, breadth is equal to x और height is equal to x minus four, ठीक। बस ऐसे ही आपको करना है नीचे वाला में भी। अब नीचे वाला में कुछ अलग प्रकार से दिया है, तो सबसे पहले कॉमन लीजिए। कॉमन क्या दिख रहा है, सब में के के दिख रहा है और एट और फोर के टेबल में सभी आ जाते हैं, तो फोर के कॉमन लीजिए, क्या बच जाएगा, three y square plus two y minus five बच जाएगा, ठीक। अब बचने के बाद देखिए फोर के एक अलग चीज हुआ, ये क्या है, क्वाड्रेटिक पोलिनोमियल। तो क्वाड्रेटिक पोलिनोमियल में दो दो जीरो आता है, दो टुकड़े आते हैं, तो आइए इसको सॉल्व करते हैं। तो इसको आप जब सॉल्व करेंगे यानी इसका फैक्टराइज करेंगे, तो फैक्टराइज करने का सबसे देखिए पहले इस इसको मान लीजिए ए, ये बी है, ये सी है, तो ए सी को मल्टीप्लाई कीजिए, ए इंटू सी, तो क्या आ जाएगा, थ्री इंटू माइनस फाइव क्या आ जाएगा, माइनस फिफ्टीन आ जाएगा, ठीक। उसके बाद टू जो है, टू को ऐसे दो टुकड़ों में कीजिए जिसका मल्टीप्लाई क्या हो, इमेजिन करने पर माइनस फिफ्टीन हो और प्लस माइनस करने पर टू वाई हो। देखिए जैसे थ्री वाई स्क्वायर, ठीक, थ्री वाई स्क्वायर लिख लिया, plus five y minus three y, इसको आप सॉल्व करेंगे तो टू वाई आएगा, अब मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस फिफ्टीन आ जाएगा, ठीक। वाई स्क्वायर, क्योंकि वाई स्क्वायर है तो वाई स्क्वायर आया, हमको नंबर से मतलब है, वेरिएबल से नहीं, ठीक, क्योंकि नंबर अगर सेटलमेंट हो गया तो वेरिएबल अपने आप ही सेटलमेंट हो जाएगा। क्या हो जाए माइनस फिफ्टीन, फिर क्या लेंगे फोर के, फिर क्या हो जाएगा, अब इसमें कॉमन क्या दिख रहा है, कॉमन तो सिर्फ y दिख रहा है, तो y कॉमन लीजिए, क्या बचेगा थ्री वाई प्लस फाइव हुआ। इसमें क्या दिख रहा है, सबसे पहले माइनस दिख रहा है, उसके बाद कुछ नहीं दिख रहा है कॉमन, तो कुछ नहीं दिख रहा है तो वन कॉमन ले लीजिए क्योंकि वन सभी में कॉमन रहता है। फिर क्या बचेगा three y plus five, plus five क्यों सम, आप थोड़ा कंफ्यूज आए होंगे, यहाँ माइनस है तो यहाँ प्लस क्या है, माइनस इंटू प्लस करेंगे तभी तो माइनस आएगा, अगर यहाँ माइनस कर देंगे तो यहाँ प्लस आ जाएगा, इसीलिए मैंने किया यहाँ। चलिए क्या आ जाएगा फिर फोर के, तो एक ब्रैकेट में आ जाएगा y माइनस वन, फिर दूसरे में आ जाएगा थ्री वाई प्लस फाइव। अब देखिए क्या ये तीनों मल्टीप्लाई के फॉर्म में है, ठीक, यानी L हो गया, ये B हो गया, ये H हो गया। वॉल्यूम क्या होता है, लेंथ ब्रेथ हाइट, सभी का मल्टीप्लाई होना। तो हमारा लेंथ इज इक्वल टू क्या हो जाता है फोर के, ब्रेथ इज इक्वल टू, चाहे आप इसको ब्रेथ मान लीजिए चाहे इसको हाइट, आप किसी को भी मान सकते हैं, इसमें कोई दिया तो है नहीं कि भैया इसी को मानिए, एक चीज होना चाहिए मल्टीप्लाई के फॉर्म में होना चाहिए। तो ब्रेथ क्या हो गया y माइनस वन हो गया, और हाइट हमारा क्या हो गया थ्री वाई प्लस फाइव, ठीक। आप इसको भी मान सकते हैं ब्रेथ, तो ये लेंथ हो जाएगा, मतलब इधर उधर कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं। हाँ एक चीज़ होना चाहिए मल्टीप्लाई के फॉर्म में होना चाहिए, ठीक। थैंक यू. और हमारा वीडियो अच्छा लगे तो हमारा चैनल AK MtCourse को सब्सक्राइब कीजिए, एक लाइक कीजिए। जय हिंद, जय भारत।